मेहंदी के कोन का बिजनेस कैसे करना है, बहुत सारे लोग इसके बारे में जानना चाहते हैं। हेलो, नमस्ते, how are you all today. जी हाँ, हम आज के video में इसी के बारे में बात करेंगे। मुझे मालूम है 99% लोग को सिर्फ यही जानना है कि जब हम कोन बेचते हैं 2-3 दिन लग जाते हैं कस्टमर के पास पहुंचते पहुंचते, तो ऐसे हालात में क्या करें कि कोन ख़राब ना हो। लेकिन मैं हमेशा video बनाती हूँ वो 1% लोगों के लिए जिनको सारी इन्फॉर्मेशन चाहिए होती है। तो जुड़े रहिए हमारे साथ, सबको अपने अपनी काम की इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। लेकिन डिस्क्लेमर, ये एक गाइडलाइन का video है, गाइडेंस है, कोई भी गारंटी नहीं है। चलिए सीधे टॉपिक के ऊपर आते हैं। इन्वेस्ट उतना ही करो, पहला पॉइंट, इन्वेस्ट उतना ही करो जितना आप अफोर्ड कर पाओ। कोई भी बिजनेस की शुरुआत करते हो उसमें लगते हैं पैसे, समय और एनर्जी। पैसे उतने ही लगाओ जितने आप नुकसान भी होता है तो आपके पॉकेट पे वो भारी नहीं पड़ते। इसीलिए वही रूल इस बिजनेस में भी आपको लगाना पड़ेगा। जी हाँ, अगर हम कोई बिजनेस करते हैं तो नुकसान की शक्यता उसमें रहती है, तो अगर होता भी है तो वो पॉकेट पे भारी नहीं पड़ना चाहिए। इसलिए जो एक्सेस मनी हो, एक्स्ट्रा मनी हो, वही इसके ऊपर लगाओ। समय, एनर्जी आपको देना पड़ेगा। 3 से 4 महीना तो सिर्फ लर्निंग प्रोसेस हो जाएगी। हम इतने सालों से कर रहे हैं, फिर भी हम आज भी कुछ ना कुछ सीखते हैं। सीखना बहुत ज़रूरी है किसी भी बिजनेस में। आपकी प्रोडक्ट उससे कंप्लीट होती है, क्लियर होती है, आपकी प्रोसेस उससे परफेक्ट होती है और आपका बिजनेस आगे बढ़ने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो शुरुआत के 3-4 महीने जितनी भी कंप्लेन आती है, कस्टमर फीडबैक आता है, जो भी चैलेंजेस आती है, उसको करेक्ट करते रहो ताकि आप आगे बढ़ पाओ। दूसरी चीज़, इन्वेस्ट इन क्वालिटी प्रोडक्ट। आप कौन के बिजनेस में जा रहे हो, आपकी प्रोडक्ट आपको जो चाहिए होगी वो है मेहंदी का पाउडर, ऑयल और सेलोफान प्लास्टिक। तो जो पाउडर आप इस्तेमाल करो वो बेस्ट बॉडी आर्ट क्वालिटी का पाउडर होना चाहिए। ऑयल, ऑयल में पूछा जाता है कि हमें प्योर एसेंशियल ऑयल लेना चाहिए, ब्राइडल ब्लेंड लेना चाहिए या मेहंदी ऑयल लेना चाहिए। प्योर एसेंशियल ऑयल बहुत ही क्लियर है, प्योर एसेंशियल ऑयल है। ब्राइडल ब्लेंड कई बार ऐसा होता है कि कुछ लोग तरह तरह के प्योर एसेंशियल ऑयल मिक्स करके एक अपना मिक्सचर बनाते हैं, अपना एक रेसिपी बनाते हैं ऑयल का, और उसको वो लोग ब्राइडल ब्लेंड नाम दे देते हैं। तो अगर आप किसी से ब्राइडल ब्लेंड बाय कर रहे हो ऑयल के तौर पे, तो उन्हें पूछ लीजिए कि कौन-कौन से ऑयल कितनी-कितनी मात्रा में इसके अंदर पड़े हुए हैं। और फिर तीसरा है मेहंदी ऑयल, जो मेरे समझ के बिल्कुल बाहर है। ज़्यादातर मेरा एक्सपीरियंस है मेहंदी ऑयल के साथ, वो केमिकल से रिलेटेड ही है, तो मैं उससे दूर रहती हूँ। फिर आता है प्लास्टिक। जी हाँ, प्लास्टिक तीन तरह के होते हैं, बहुत ही पतले हल्के से मीडियम क्वालिटी के, और तीसरे बहुत ही ज़्यादा कड़क वाले, थिक वाले। अब यहाँ पर हम कटिंग साइज़ के ऊपर बात नहीं कर रहे हैं, थिकनेस के ऊपर, उसकी मोटाई के ऊपर बात कर रहे हैं। अगर आपको कोन बेचने के लिए बनाना है तो जो मोटा वाला, थिक वाला, थोड़ा जाड़ा वाला सेलोफान हो, प्लास्टिक हो, वो इस्तेमाल करो, क्योंकि वो कोन को हफ्ते तक होल्ड कर पाएगा। अगर पतला वाला कोन है, दो दिन में आपका कोन लूज हो जाएगा, तो कस्टमर के पास पहुँचते पहुँचते कोन ख़राब हो जाएगा, पानी छोड़ती है पेस्ट और इसी की वजह से कोन लूज हो जाता है। अब इस तरह से video के ज़रिए समझाना मुश्किल है, लेकिन ये प्लास्टिक हमारे सप्लायर के पास अवेलेबल है। अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है मैं क्या बात कर रही हूँ, तो सैंपल के तौर पे आप उन्हें उनसे ऑर्डर कर दीजिए। एक बार एक्सपीरियंस हो गया फिर आप कहीं से भी इसको बाय कर सकते हो। ये परफेक्ट प्लास्टिक है जो हफ्ते तक आपके कोन को होल्ड कर सकता है। फिर तीसरा आता है आपकी रेसिपी। जी हाँ, रेसिपी परफेक्ट होनी चाहिए। ऐसा नहीं है कि आज इतना कुछ डाला, कल को इतना कुछ डाला, आज ये डाला, कल वो डाला। परफेक्ट रेसिपी, परफेक्ट मेजरमेंट के साथ आपको करनी पड़ेगी तैयार, जो आप हर बार फॉलो करोगे, ताकि आपको गारंटी है कि आपका पेस्ट किस तरह से परफॉर्म करेगा, आपका पेस्ट किस तरह से स्टेन देगा। अगर आपको परफेक्ट रेसिपी करनी है और बड़े पैमाने पे आपको कोन का बिजनेस करना है, तो चौथा पॉइंट, इलेक्ट्रिक अप्लायंसेस में इन्वेस्ट कीजिए। कौन से दो इलेक्ट्रिक अप्लायंसेस इंपॉर्टेंट है? पहला इलेक्ट्रिक मिक्सचर। जी हाँ, पेस्ट मिक्स करने के लिए जो कोन का, जो केक बैटर बनाने के लिए, केक को मिक्स करने के लिए जो मशीन आता है, उसमें आप इन्वेस्ट कर सकते हो। ऐसा ज़रूरी नहीं है जो बड़ा वाला एक्सपेंसिव वाला है वही आप इन्वेस्ट करो, छोटा वाला सस्ता डेढ़ दो हज़ार में भी आपको मिल जाएगा, सेकंड हैंड भी आपको मिल जाएगा। ये बेस्ट इन्वेस्टमेंट होगा, ट्रस्ट मी ऑन that, क्योंकि आपकी बहुत सारी मेहनत बच जाएगी अगर आपको ढेर सारे कोन बनाने हैं तो। और दूसरा जो अप्लायंसेस है वो है वो है वेइंग स्केल। जी हाँ, वेइंग स्केल वजन करते हैं, वजन कांटा जो डिजिटल वाला हो वो डिजिटल, जिसमें नंबर डिजिटली दिखते हैं ताकि आपकी रेसिपी परफेक्ट हो। और हर बार जब आप बनाओ तो आप परफेक्टली उसको वेइंग करके आपकी परफेक्ट रेसिपी फॉलो कर सकते हो। तो ये दो अप्लायंसेस बहुत ही इम्पॉर्टेंट है।
फिर आएगा कि आपके घर में अगर कोई है उसको प्लीज़ ट्रेन कर दो इस बिज़नेस में। जी हाँ, हेल्प बहुत ज़रूरी है क्योंकि ये मेहंदी के कोन का बिज़नेस फिज़िकल काम है। कोन बनाना, पेस्ट बनाना, पैक करना, कुरियर के साथ भेजना, पैसे कलेक्ट करना, वो पूरा ट्रैक करना ऑर्डर को, कुरियर के साथ दिमाग खाओ, फिर अगर डिस्पैच हुआ है, कस्टमर को पहुंच गया है, परफेक्टली पहुंचा है, वेल एंड गुड, नहीं पहुंचा है तो कस्टमर के साथ फॉलो अप करो और अगर उसमें कुछ चैलेंजिंग आ गया तो कस्टमर को ब्रीफ करो, हेल्प करो। बहुत सारी प्रोसेस लगती है। तो अगर कोई आपको हेल्प करने वाला है घर में तो आपका काम थोड़ा सा आसान हो जाएगा। फिर आप कोन बनाते हो और उसको डिस्पैच करते हो तो शिपिंग का एक दिन कंफर्म रखो कि उसी दिन आपका शिपिंग होगा, हफ्ते में उसी दिन। ऐसा नहीं है आज ऑर्डर आए आज शिपिंग कर दिया, कल ऑर्डर आए कल शिपिंग कर दिया, नहीं, परफेक्ट एक दिन रखो ताकि आप दूसरे काम के ऊपर भी फोकस कर पाओ, वरना इसी के चक्कर में घूमते रह जाओगे। ज़्यादातर लोग मंडे का दिन रखते हैं क्योंकि वीकडे की शुरुआत होती है और जल्दी आपके ऑर्डर पहुंच जाते हैं। वीकेंड अवॉइड करो क्योंकि वीकेंड में कई कुरियर कंपनियां काम नहीं करती, आपका ऑर्डर मिसप्लेस हो सकता है। तो इसीलिए शिपिंग का डे कंफर्म करो। फिर आपका पॉइंट आएगा कि courier company, best reliable courier company में आप इन्वेस्ट करो, उनके साथ आप टाई अप करो। अगर आप सिर्फ शुरुआत कर रहे हो तो पहले तो स्मॉल स्केल पे शुरुआत करो कि आप आपकी कैपेसिटी जितनी है हंड्रेड कोन की, तो सिर्फ हंड्रेड कोन से शुरुआत करो। एक बार दो बार आपके हंड्रेड कोन परफेक्टली डिस्पैच हो गए, उसके बाद अपनी क्वांटिटी को बढ़ाओ। तो इसीलिए स्टार्ट फ्रॉम स्मॉल स्केल। ऐसा नहीं है कि आप बहुत कुछ ज़्यादा शुरुआत कर दो फिर आपसे हैंडल नहीं हो पाएगा, क्योंकि आपको पूरी एक प्रोसेस रिदम बनानी पड़ेगी कि आप पेस्ट किस कब बनाओगे, पैक कब करोगे, कौन आपके कब निकलेंगे, किस तरह से निकलेंगे, पैकिंग होंगे और कुरियर में जाएंगे। तो पूरा वो रिदम बनाने में, पूरा एक सिस्टम बनाने में टाइम लगता है। तो इसीलिए स्टार्ट स्मॉल परफेक्टली होता है, फिर धीरे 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 करके अपनी क्वांटिटी को बढ़ाइए। तो पहले अगर आपने कभी नहीं ये बिज़नेस किया है तो अपने शहर से शुरुआत करो, सिर्फ अपने शहर में ये अवेलेबल करो और पॉसिबल हो तो आप सुबह अगर कोन पैक करते हो तो शाम तक आपके कोन आपके कस्टमर को पहुंच जाने चाहिए, वो आपकी प्रोसेस होनी चाहिए। फिर जब आप शुरू करते हो दूसरी सिटी में भेजना, तो वहीं पे आता है, बहुत सारे लोग जानना चाहते हैं दूसरी सिटी में अगर कोन भेजते हैं तो कोन ख़राब हो जाते हैं। तो कोशिश करो कि ऐसे कुरियर के साथ आप टाई अप करो जो स्पीड पोस्ट में हो, कम से कम 24 या 48 आवर्स में आपके कोन आपके यहाँ से आपके कस्टमर तक पहुँचा दे। ऐसी सर्विसेज अवेलेबल है, फाइंड आउट करो।
कई बार वो लोग ज़्यादा पैसे लेते हैं, लेकिन कुरियर के पैसे तो वैसे भी आपके कस्टमर ही देने वाले हैं, शिपिंग के पैसे तो आपकी जेब से नहीं जाने वाले हैं। तो ऐसी कुरियर कंपनी में इन्वेस्ट करो। और फिर दूसरी ट्रिक ये है कि अगर आपको आपकी कौन, अपने कोन की सेल्फ लाइफ बढ़ानी है तो आपका जो टाइम घर पे जाता है डाई रिलीज़ में, वो टाइम आपका जाएगा ट्रांजिट में। तो आप क्या करोगे, पेस्ट मिक्स करोगे, ऑयल सब कुछ डाल के एक दो घंटे में आप पूरा पेस्ट मिक्स करके फिर उसको कोन में पैक कर दोगे। आप डाई रिलीज़ तक उसके लिए वेट नहीं करोगे। इन शॉर्ट, डाई रिलीज़ का जो प्रोसेस आपके घर पे हो रहा है वो ट्रांजिट में होगा, तो आपके पास उतना समय बढ़ जाएगा शेल्फ लाइफ का। बहुत सारे लोग जो कोन का बिजनेस करते हैं वो ये ट्रिक आजमाते हैं, वो डाई रिलीज़ होने से पहले कोन पैक कर देते हैं, तो बाकी का जो प्रोसेस है वो ट्रांजिट में होता है, वहाँ पर आपका समय बचता है, तो आपकी कोन की सेल्फ लाइफ बढ़ जाती है। आई होप जो मैंने ये इन्फॉर्मेशन दी है वो आपको समझ में आई है कि मैंने एग्जैक्टली क्या कहा है। आ, कुछ लोग लेमन जूस डालते हैं क्योंकि लेमन जूस एक नेचुरल प्रिजर्वेटिव्स है, उससे भी डाई रिलीज़ की प्रोसेस थोड़ी स्लो डाउन भी होती है और प्रिजर्वेटिव्स होने की वजह से फ्रेश कोन जल्दी से ख़राब नहीं होते। लेकिन अगर आप लेमन इस्तेमाल करते हो तो आप थोड़ा ध्यान रखिएगा क्योंकि कई सेंसिटिव स्किन पे वो रिएक्शन देता है, फोटोसिंथेसिस होते हैं, तो धूप में अगर जाओ तो प्रॉब्लम होता है। तो अपने कस्टमर को ये बात बताना मत भूलिएगा। आप जो भी इंग्रेडिएंट डालते हो अपने कस्टमर को बताना मत भूलिएगा। कई बार कुछ लोग कुछ चीज़ों से एलर्जिक होते हैं। तो जी हाँ, आपको कोन एक शहर से दूसरे शहर भेजने हैं, स्पीड पोस्ट इस्तेमाल कीजिए जो 24-48 आवर्स में आपका पार्सल पहुंचा दे। दूसरा, डाई रिलीज़ की प्रोसेस जो आपके घर पे हो रही थी वो आप ट्रांजिट में शिफ्ट कर सकती है, कोन जल्दी पैक करके। लेकिन आप जो भी करो प्रोसेस, पहले खुद एक्सपेरिमेंट करो, एक्सपीरियंस करो अपने घर पे, फिर जाके उसको एक्चुअल प्रोसेस में डालो। फिर आता है कॉस्ट काउंटिंग कि कितना कोन का पैसा लगना चाहिए, देना चाहिए, लेना चाहिए। तो सिंपल चीज़ है, पहले तो मार्केट सर्वे करो, दूसरे लोग आपके एरिया में, आजू-बाजू में आपके कॉम्पिटिटर जो भी हो वो मार्केट सर्वे करो। फिर आपका जो रॉ मटेरियल आता है वो आपको कितने का पड़ता है और उस रॉ मटेरियल के ज़रिए आपका एक कोन कितने का बनता है। अगर आपका एक कोन तकरीबन पंद्रह रुपये का पड़ता है तो आप पच्चीस रुपये तक उसको बेच सकते हो अपने प्रॉफिट मार्जिन के साथ। फिर आपके कुरियर का भी चार्ज लगेगा और एक तीसरा हिडन कॉस्ट है, वो है आपका पैकिंग का चार्ज। जो आपका कार्डबोर्ड का जो बॉक्स है उसका भी कॉस्ट कैलकुलेट करना मत भूलना, क्योंकि कई बार हमने इनिशियली उसमें बहुत पैसे गंवाए हैं <laughs> क्योंकि हम वो कैलकुलेट करना भूल जाते थे। तो वो जो <laughs> पैकिंग मटेरियल है उसका कॉस्ट आप शिपिंग कॉस्ट में ऐड करके वो कॉस्ट अपने कस्टमर से आप टोटल कॉस्ट में ले सकते हो। तो ये सारी कॉस्ट अपनी कैलकुलेट करना मत भूलिएगा। और जैसे एंड में मैंने कहा कि सब चीज़ के बाद नुकसान होने के चांसेस है, तो मेंटली प्रिपेयर रहो, क्योंकि जब आप कुछ शुरुआत करते हो बहुत सारी गलतियाँ होती है, बहुत सारे चैलेंजेस आते हैं, बहुत सारे कंप्लेन भी आती है। तो वो कंप्लेन को ध्यान से सुनो, कस्टमर क्या कह रहे हैं उस पर काम करो, फीडबैक लो। कुछ कस्टमर टाइम पास के लिए भी कंप्लेन करेंगे, हज़ार में से एक <coughs> इसलिए भी कंप्लेन करेगा कि उनको फ्री में प्रोडक्ट चाहिए। कुछ भी हो, जो भी फीडबैक हो पॉजिटिवली लो, उस पर काम करो, उसको प्रोसेस में डालो और उस पर इम्प्रूव करने की कोशिश करोगे तो डेफिनेटली आप अच्छे से ये बिज़नेस को कर पाओगे। आसान नहीं है ये इतना, मैं कर चुकी हूँ <laughs> लोकली, मैंने गिव अप कर दिया क्योंकि इसमें बहुत टाइम जाता है। तो इसीलिए अब मेरे सिर्फ सिलेक्टेड कस्टमर है जिनके लिए ही मैं कोन बनाती हूँ, तो आप भी वैसा कर सकते हो। देखो आप से जितना हो पाए उतना आप एटलीस्ट शुरुआत तो करो और प्रोसेस में लाओ, क्योंकि बहुत सारे लोगों को मैं जानती हूँ बहुत सक्सेसफुली मेहंदी के कोन का वो बिज़नेस करते हैं। और एंड में एक बात कहना मैं भूल गई, कोन जो भी बनाओ उसका वेट परफेक्ट रखो। अगर आप पंद्रह ग्राम का कोन बना रहे हो तो वो पंद्रह ग्राम का ही कोन होना चाहिए उस, क्योंकि उसके बेस पे आपने पूरा अपना कॉस्ट कैलकुलेट किया है। तो आई होप इस video के ज़रिए जितनी भी इंफॉर्मेशन मैंने आप लोगों के साथ शेयर की है वो आपको कोन के बिज़नेस में आगे बढ़ाने के लिए बहुत बहुत हेल्पफुल रहेगी। इसी के साथ मैं बीना आप सबसे विदा लेती हूँ। मैं बहुत जल्दी वापस आऊँगी नए video के साथ, नए टॉपिक के साथ। अगर कोई टॉपिक पे मैं बात करूँ आप ऐसा चाहते हो तो कमेंट के ज़रिए मुझे ज़रूर बताइएगा। ये video आपको कैसा लगा, मैंने जो इन्फॉर्मेशन शेयर की वो हेल्पफुल है कि नहीं है वो भी मुझे बताइएगा। हम बहुत जल्दी वापस मिलेंगे, तब तक के लिए stay blessed, stay inspired and keep inspiring everyone. Take care everyone, bye, see you, thank you.